Hello dosto welcome to my channel Neha dress maker और मैं नेहा आज आपको बताने वाली हूँ suit ki cutting. ये हमारा अस्तर वाला सूट है तो देखिए ये इसका मेन फैब्रिक है और ये इसका अस्तर है। तो देख, अब हम अस्तर को सीधा कर लेते हैं। देखिए, ये मैंने अस्तर सीधा कर लिया है। ये मैंने अपनी साइड से बाहरी तरफ से खुला रखा और अपनी साइड से बंद है, तो इसको मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है। डबल करके एक और बार कर दिया है तो फोर फोल्ड हो गया है। तो इसकी लंबाई अस्तर की थोड़ी कम है मेरे उसके हिसाब से थर्टी एट इंच है, मुझे चाहिए कंप्लीट फोर्टी वन। तो अभी इसको, इसका जो जो इसका शोल्डर है वो सिक्सटी फाइव लूँगी मैं, साढ़े छः इंच। और इसका जो आर्म होल है उसको मैं आधा इंच बढ़ाऊँगी, सात इंच। यानी इसका यही फार्मूला है, जो हमारे आर्म होल गिरते हैं और लूज़ होते हैं, ढीले लगते हैं, वो इसी का है कि जो हम शोल्डर लेते हैं उससे आधा इंच बढ़ा देना है। जैसे अगर हमारा शोल्डर छः इंच है तो हमें साढ़े छः कर देना है, सात है तो साढ़े सात, उसी प्रकार से। तो मैंने ये साढ़े जो साढ़े छः इंच इसका शोल्डर लिया है तो आर्म होल मैंने सात इंच लिए हैं। देखिए मैंने मार्क भी कर लिया है। अब हम इसको सीधा कर लेते हैं। अब इसमें एक और ट्रिक है कि इसमें मैं ढाई इंच पर एक और निशान लगाऊंगी यहाँ पर लोअर और अपर चेस्ट के लिए, और चौदह इंच पर हमारी वेस्ट का निशान रहेगा साढ़े चौदह पर, और यहाँ पर इक्कीस इंच पर हमारा हिप रहेगा। तो अब हम इसको माप लेते हैं। देखिए ये साढ़े दस जो है हमारे चेस्ट का साइज़ है, साढ़े दस यानी बयालीस इंच हमारी चेस्ट है, तो उसका इंटू फोर, तो बयालीस का जो हम करेंगे चार बार डिवाइड कर देंगे तो साढ़े दस आएगा बयालीस को। और जो हमारा अपर और लोअर चेस्ट है उसको थोड़ा टू पॉइंट फाइव इंचेस कम रखेंगे, यानी सवा दस इंच रखा है मैंने, और दो इंच इसका मार्जिन लिया है मैंने। वैसे कोई डेढ़ इंच भी लेता है, मैंने थोड़ा दो इंच रखा हुआ है। और इसकी चेस्ट है उन्नीस इंच, तो हम उन्नीस का चौथा हिस्सा इधर मापेंगे, यानी अठारह साढ़े अठारह से उसका आधा, तो साढ़े नौ इंच है हमारा, और दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन का। और हिप हमारी फोर्टी फोर है, तो फोर्टी फोर का चौथा हिस्सा होगा ग्यारह इंच, तो ग्यारह इंच से हम दो दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन भी रखेंगे। और हिप का ही सीधा जो लोअर में हम जितनी हिप मापते हैं उसी के बराबर निशान लगाते हैं, यानी ग्यारह इंच पे लगाएंगे और दो इंच इसका मार्जिन रखेंगे। तो अब हम इसको सीधा कर लेते हैं, निशान को मिला लेते हैं एक दूसरे से।
ये जो निशान बनाया है मैंने एक्स्ट्रा, ये जो इससे आपके कभी भी चेस्ट में जो टाइट होता है या खिंचन होती है या फिर लूज़ होता है, मुड्ढे गिरते हैं, वो कभी भी नहीं होगा ऐसा। आप इस प्रकार से अगर इसका निशान बनाएंगे तो, इसीलिए मैंने इस चीज़ को आपको समझाया है कि आप इस चीज़ को डीपली समझें। और अगर आपको सही से समझना है तो प्लीज़ आपको वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, बट आप शुरू से देखेंगे तो आपको एकदम क्लियरली समझ में आएगा सब कुछ कि कैसे क्या किया है। ये मैंने सीधा कर लिया निशान को, सारे निशान सीधे हो गए हैं। ये जो मार्जिन एक्स्ट्रा लिया है उस पर भी हम सेम शेप में ही कर लेंगे। दो दो इंच के निशान लगाए हैं तो उसी हिसाब से मार्क कर लेंगे। और आप इस तरीके से अगर निशान लगा के कट करोगे तो कभी भी सूट में आपको फिटिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। सारा स्टेप बाय स्टेप आप समझ लोगे। ये यहाँ पर जो हमने तीरे का निशान लगाया डेढ़ इंच पर लगाया है, इसको राउंड करने के लिए, गुलाई देने के लिए। अब हम इस पर निशान लगा लेते हैं। तो ये हमारा बैक साइड के लिए बनाया है, क्योंकि फ्रंट साइड के लिए है फ्रंट साइड, लेकिन कटिंग हमने बैक की करी है अभी। अभी फ्रंट के लिए आगे थोड़ा सा और रखना पड़ता है, जो आर्म होल का राउंड शेप थोड़ा सा मैं करूँगी, अभी आपको बताऊँगी। देखिए ये हमारा अपर चेस्ट है और ये लोअर चेस्ट है। और इधर जो मैंने लिए हुए हैं ये साढ़े छः का है शोल्डर और सात इंच का हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा इसीलिए रखी है। आप कोई भी नॉर्मल कट करेंगे, अगर आपके शोल्डर छः हैं तो आप आर्म होल साढ़े छः कीजिए, आधा इंच एक्स्ट्रा रखोगे तो कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए हम इसको कट कर रहे हैं अभी। और आपको किसी भी सिलाई से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में नीचे हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और हमें मोटिवेट के करने के लिए प्लीज़ हमारे वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, तो उससे हमें आपको नई नई वीडियो लाने का हमें भी मोटिवेट मिलता है और आपको हम अच्छे से अच्छा इजी तरीका बताएंगे। तो देखिए ये कटिंग हो गई है अभी।
निशान हमेशा हम फ्रंट पे, फ्रंट पार्ट पर ही लगाते हैं। तो ये देखिए जो निशान है, अभी हम क्या करेंगे, इसको हाफ इंच जो हमारा गला पीछे की तरफ जाता रहता है तो उसके लिए हम जो गला हमारा ऐसे आगे की तरफ आता है और खिसकता रहता है इधर उधर, उसकी वजह से हाफ इंच यहाँ पे हम फ्रंट पार्ट को ऊपर की तरफ से कट कर लेंगे। तो आपके जो गले की समस्या है वो हमेशा के लिए परमानेंटली ख़त्म हो जाएगी। ये ये छोटी छोटी ट्रिक हैं जो अगर आप यूज़ कर लोगे तो आपको कभी भी सूट में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। जो भी है आप कभी भी सूट सिलाई करो कोई कंप्लेंट नहीं होगी उसमें, और एकदम फिटिंग आपको परफेक्ट होगी। तो देखिए ये इसका बैक साइड था। तो अभी हम फ्रंट के आर्म होल को थोड़ा सा अंदर से गहराई से मेज़र बनाएंगे। तो हम मैंने ढाई इंच पर इसको आधा इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन किया है और यहाँ पर डेढ़ का आधा पौने इंच पर हम इसको राउंड शेप दे लेंगे एक्स्ट्रा करके। ये देखिए अंदर से इसको गोलाई दे देते हैं। अब हम ये कट कर लेंगे। ये बैक साइड के पार्ट में नहीं करना है, फ्रंट के में करना है। तो आपको कभी भी यहाँ जो मुड्डों में सिकुड़न रहती है या कुछ भी तो वो नहीं रहेगा। और ये हम चारों पार्ट पर जो दोनों पार्ट हैं उनमें निशान लगा लेंगे, जिससे हमारा जो भी सिलाई का है निशान बन जाएगा। ये कौन सी जगह पर क्या करना है, तो कभी भी ऊंचा नीचा नहीं होगा, इसलिए हम इनको कट कर लेते हैं जहाँ पर भी हमने निशान लगाए हैं। तो ये बैक साइड को मैं हटा देती हूँ। अब फ्रंट पर कटिंग कर लेंगे आर्म होल की। फ्रंट और बैक सेम ही कटिंग होती है, बस आर्म होल का ही थोड़ा ज़्यादा हमें कटाई करनी होती है, थोड़ी सी कटिंग कर लेते हैं। राउंड शेप में कट करके एक्स्ट्रा कपड़ा निकाल देना होता है, बकाया सेम ही रहता है दोनों का। बस जो हमारे मुड्डे या आर्म होल होते हैं, देखिए हमारे दोनों पार्ट कट चुके हैं। अब हम इसका जो मेन पार्ट है फैब्रिक उस पर कट करेंगे। देखिए ये दोनों कट गए हैं बराबर। ये देखिए इस तरीके से आप अगर कटिंग करते हैं तो आपको कभी भी जो आर्म होल में समस्या आती है और जो आपका गले की समस्या है वो सारी ख़त्म हो जाएंगी। देखिए अब ये हमारा मेन फैब्रिक है तो हम इसको अब कटिंग करेंगे।
तो ये इसमें क्या है, फ्रंट में कढ़ाई दी हुई है तो हमें नेक का ध्यान रखना है, नेक पर इसको बिल्कुल सेंटर में ही रखना है। अगर प्लेन कपड़ा होता तो हम कहीं से भी कट कर सकते हैं, उसका इतना टेंशन नहीं है, उसको सेंटर में रख के कट कर सकते हैं तो सेंटर बन जाता है। लेकिन इसमें कढ़ाई है तो कढ़ाई को बिल्कुल सेंटर में ही आना चाहिए, क्योंकि नेक इसका बना हुआ है पहले से। तो ये देखिए मैंने सेंटर सेट करके रख लिया है अभी, ये देखिए। अब हम इसके ऊपर, ये देखो मैंने पूरा सेट कर लिया है। अब ये देखिए, हाँ ये मैंने इसका फ्रंट पार्ट रखा हुआ है, बिल्कुल इसको बराबर पे रख लेना है। और क्योंकि इसकी लंबाई थोड़ी कम थी अस्तर की जो लाइनिंग है हमारी, तो हम जो हमारा फैब्रिक है उसमें फुल लंबाई रखेंगे, जितनी भी उसकी लंबाई है तो उस हिसाब से। ये देखिए अभी हम इसको एक्स्ट्रा है उसको कट कर लेंगे यहाँ से। ये मैं थोड़ा गले को मेज़र कर लूँ, कहीं बड़ा ज़्यादा तो नहीं है, क्योंकि आगे जो हमारा रहता है क्लीवेज दिखता है तो वो भी और दिखता है, इसलिए उसको मेज़र करना ज़रूरी है। तो अभी हम इसको क्या करेंगे, half half inch extra cut करेंगे जो मेन फैब्रिक है उसको, जिससे थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आए तो हम एडजस्ट कर सकते हैं। इसलिए हम जो हमारा अस्तर है, लाइनिंग है, उससे हाफ इंच एक्स्ट्रा कट करेंगे। ये देखिए अब यहाँ पे क्या है, ये नीचे लेस है बॉर्डर, तो इसको मैं कट नहीं करूँगी, इसको अलग से निकाल के तब सेट करके लगाऊँगी। तो अभी मैं यहीं से कट कर देती हूँ। तो यहाँ से मैं इसको कट कर लूँगी। देखिए यहाँ से कटिंग कर दूँगी मैं इसकी। अब हमारा ये बैक पार्ट के लिए फैब्रिक है बैक साइड का, तो इसको हम सेट कर लेंगे। astar wale suit में आपको कुछ नहीं करना होता, बस आप अस्तर में ही फिटिंग कर लीजिए, उसके बाद में फैब्रिक रख के हमको कट करना होता है उसके ऊपर, बस और कुछ भी नहीं है। ईजिली है। लोग समझते हैं कि लाइनिंग वाला सूट थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
अगर आप पूरा वीडियो देखेंगे स्टेप बाय स्टेप तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, एक भी चीज़ आप मिस नहीं करोगे और आपको एक ही बार में सूट का सारा जो भी ट्यूटोरियल है वो सारा समझ में आ जाएगा। आप ये देखिए, मैंने जो बैक साइड है उसको रख लिया है, तो मैं इसको नीचे से कट नहीं करूँगी क्योंकि लंबाई इसको मुझे पूरी चाहिए। तो बस इसको सेटअप करते हुए नीचे का थोड़ा थोड़ा जो एक्स्ट्रा है उसको हटा दूँगी, बकाया इसको उसी हिसाब से कट कर लेंगे। देखिए इसकी लंबाई बराबर है। बस इसको अब साइड से वही हाफ इंच का मार्जिन देते हुए कट कर लेंगे। अस्तर से बरा अस्तर से फैब्रिक को थोड़ा एक्स्ट्रा कट करना होता है, जिससे हमें आगे टेंशन कोई प्रॉब्लम नहीं होती थोड़ा सा एक्स्ट्रा कट करने पर, क्योंकि कपड़ा इधर उधर खसक भी जाए तो इतना टेंशन नहीं है। ये देखिए हमारा बैक साइड भी रेडी हो चुका है। ये हमारा सूट पूरा कट के रेडी है। देखिए आप दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी ये बताएं हमें कमेंट सेक्शन में, और प्लीज़ हमारे वीडियो को एक लाइक कर दीजिए जिससे हमें मोटिवेट मिले। अगर हमारे वीडियो चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और उसके बगल से जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूलें, तो इससे नई नई वीडियो आपको मिलती रहेंगी, नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और देखिए आप ऐसी तरह के सूट बनाने के लिए मैं और भी जल्दी जल्दी आपको डालूँगी। Thank you for watching.